Hello everyone, welcome to my YouTube channel polyelectika. Electrical and electronic measurement में हमने पिछले क्लास में PMMC इंस्ट्रूमेंट का कंस्ट्रक्शन देखा था, जिसमें हम उसके दो पार्ट को डिस्कस कर चुके हैं। पहला तो था मैग्नेट सिस्टम और दूसरा था मूविंग सिस्टम या फिर मूविंग कॉइल। मैग्नेट सिस्टम में हम नॉर्थ और साउथ पोल बनाने के लिए, मैग्नेट के दो ध्रुव बनाने के लिए दो तरीके के मैग्नेट यूज़ कर सकते हैं। या तो दो स्ट्रॉन्ग बार मैग्नेट को यूज़ कर सकते हैं, जिसके अलग-अलग सिरों को एन और एस के रूप में उपयोग कर सकते हैं, उपयोग कर पाएंगे। और या तो फिर एक यू शेप का सिंगल मैग्नेट यूज़ करेंगे, जिसमें एन और एस पोल एक ही मैग्नेट में प्रेजेंट हो, एक ही मैग्नेट से हमको एन और एस ध्रुव मिल सके। दूसरा पार्ट था हमारा मूविंग कॉइल। उस मैग्नेट के बीच में हम एक मूविंग कॉइल को प्लेस करते थे। ये जो मूविंग कॉइल है ये एल्यूमिनियम के एक फ्रेम में लपटी हुई होती है। मत ये जो मूविंग कॉइल है ये एल्यूमिनियम के फॉर्मर पर तार को लपेट कर बनाया जाता है और इस मूविंग कॉइल को हम दो जेवल बेयरिंग्स के बीच में रख देते हैं ताकि वो आसानी से फ्रीली घूम सके। इसी सीक्वेंस में, कंस्ट्रक्शन के इस सीक्वेंस में हम लोग तीसरा पार्ट देखते हैं। तीसरा कंपोनेंट कौन सा है उसमें? कंट्रोल स्प्रिंग। चलिए कंट्रोल स्प्रिंग को पढ़ते हैं, क्या है कंट्रोल स्प्रिंग। कंट्रोल स्प्रिंग जो है कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड करने के लिए यूज़ में होता है। हम ये बात पहले से जानते हैं कि किसी भी इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट, ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसमें किसी पॉइंटर को मूव करा के मेजरमेंट लिया जाता है, उसमें तीन तरीके के टॉर्क वर्क करते हैं। एक पहला टॉर्क होता है डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, जो कि उस पॉइंटर को जीरो से किसी वैल्यू तक ले जाने के लिए। दूसरा होता है कंट्रोलिंग टॉर्क, उस डिफ्लेक्टिंग टॉर्क के वजह से पॉइंटर में होने वाले मूवमेंट को रोकने के लिए। और तीसरा होता है डैम्पिंग टॉर्क, जो कि पॉइंटर में होने वाले ऑसिलेशन को रोकता है। तो इस PMMC इंस्ट्रूमेंट में हम कंट्रोलिंग के लिए क्या यूज़ करते हैं? Two springs made of phosphor bronze acts as a control system for the permanent magnet moving coil. Permanent magnet moving coil instrument में दो स्प्रिंग का यूज़ करते हैं जो कि फॉस्फर ब्रॉन्ज का बना होता है। यहाँ पर हम स्प्रिंग कंट्रोल मेथड को यूज़ करके कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड कराते हैं। This springs are mounted on the jewel bearings of PMMC. Diagram से देखते हैं, ये जो दोनों स्प्रिंग है, दो स्प्रिंग लगे होते हैं जेवल बेयरिंग्स, ये जो नीचे यहाँ और यहाँ बेयरिंग्स के पास दो स्प्रिंग लगे होते हैं जो कि कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड करेंगे। देखिए यहाँ पर नाम भी लिखा हुआ है spring. The controlling torque produced is mainly due to ribbon suspension.
उस स्प्रिंग में होने वाले सस्पेंशन या फिर उसमें फैलाव की वजह से कंट्रोलिंग टॉर्क यहाँ पर प्रोड्यूस होता है। They opposes the force of deflection, so the electromagnetic force come in equilibrium with the spring tension. Controlling torque क्या करता है? डिफ्लेक्शन को अपोज करता है, उसका विरोध करता है, जिसके वजह से मूविंग कॉइल जो कि डिफ्लेक्ट हुई थी वो एक इक्विलिब्रियम कंडीशन, वो एक बैलेंस कंडीशन में आ जाता है। और ये जो डिफ्लेक्शन का विरोध किस वजह से होता है? स्प्रिंग के वजह से, स्प्रिंग में उत्पन्न होने वाले तनाव के वजह से कंट्रोलिंग टॉर्क यहाँ पर प्रोड्यूस होता है। This helps in keeping the pointer at a fixed position after a initial deflection. Initial deflection क्या है? शुरू में जो डिफ्लेक्शन होता है वो है इनिशियल डिफ्लेक्शन। तो शुरू में होने वाले डिफ्लेक्शन को रोकने के लिए हम कंट्रोलिंग टॉर्क का यूज़ करते हैं। शुरू में होने वाले इस डिफ्लेक्शन को रोकने के लिए कंट्रोलिंग टॉर्क कौन प्रोवाइड करता है? स्प्रिंग, जिसके वजह से पॉइंटर किसी एक फिक्स्ड पोजीशन पर, किसी एक फिक्स्ड प्लेस पर रुक सकता है। जैसे कि पॉइंटर जीरो से मूव कर रहा है, मान लीजिए वो फाइव एम्पियर पर रुक रहा है, तो फाइव एम्पियर पर तब रुकेगा जब डिफ्लेक्टिंग टॉर्क और कंट्रोलिंग टॉर्क जो है दोनों आपस में इक्वल और ऑपोजिट हो, दोनों मात्रा में बराबर हो, लेकिन दोनों की जो दिशा है एक दूसरे के विपरीत होती है, तब कोई पॉइंट, तब कोई पॉइंटर एक स्थान पर रुकेगा। These control springs also serve the purpose of providing lead current paths in and out of the system. ये जो कंट्रोल स्प्रिंग लगे होते हैं उसमें से करंट, मूविंग कॉइल के करंट को फ्लो होने के लिए पाथ भी मिल जाता है, एक रास्ता भी मिल जाता है। तो ये हो गया हमारा कंट्रोल स्प्रिंग। इसके बाद देखते हैं अगला कंस्ट्रक्शन के हिसाब से हमारा अगला पार्ट कौन सा है? Damping system. Damping system, damping torque is produced in the PMMC equipment by the movement of aluminium core in the magnetic field. Aluminium core है जिस पर कॉइल्स को हम लपेटे हुए हैं, वो डैम्पिंग टॉर्क के लिए यूज़ करेंगे। यहाँ पर हम एडी करंट डैम्पिंग को PMMC instrument में यूज़ कर रहे हैं। It keeps the pointer at rest after the initial deflection. जब पॉइंटर हमारा शुरू में डिफ्लेक्शन क्रिएट होता है तो कंट्रोलिंग टॉर्क के द्वारा वह रोका जाता है और उस पॉइंटर को एक निश्चित स्थान पर रोकने के लिए, उसमें होने वाले ऑसिलेशन को रोकने के लिए हम डैम्पिंग सिस्टम के द्वारा डैम्पिंग टॉर्क प्रोवाइड करते हैं। This helps in proper measurement without fluctuations.
वो जो पॉइंटर है उसमें किसी भी तरीके का फ्लक्चुएशन नहीं होता। फ्लक्चुएशन कहने से मतलब है यहाँ पर वैल्यू में कोई भी चेंजेस। वो पॉइंटर अपने राइट साइड या फिर लेफ़्ट साइड मूव नहीं करता, एक फिक्स स्थान पर रुक जाता है, जिससे मेज़रमेंट करने में आसानी होती है और हम एक प्रॉपर मेज़रमेंट, एक सही मापन कर सकते हैं। Due to movement of coil in the magnetic field, eddy current is produced in the aluminium former. किसी भी magnetic permanent magnet moving coil में मैग्नेट्स के बीच में कॉइल का मूवमेंट होता है। ये हमने देखा था मूविंग कॉइल के कंस्ट्रक्शन के समय हमने देखा कि मैग्नेटिक फील्ड में उस मूविंग कॉइल में अगर करंट फ्लो होता है तो वो एक फोर्स अनुभव करता है, जिसके वजह से उसमें डिफ्लेक्शन होने लगता है, वो कॉइल जो है घूमने लगता है। अब जब वो कॉइल घूम रहा है तो उसके साथ साथ उसमें जुड़ा हुआ फॉर्मर जो है एल्यूमिनियम फॉर्मर, वो भी घूम रहा है।
Eddy current is produced in the aluminium former. जब एल्यूमिनियम फॉर्मर किसी मैग्नेटिक फील्ड के बीच में है और एल्यूमिनियम फॉर्मर का मूवमेंट हो रहा है किसी मैग्नेटिक फील्ड में, तो हम पहले से ही जानते हैं कि किसी कंडक्टर का अगर मैग्नेटिक फील्ड में मूवमेंट कराया जाए तो उसमें उस कंडक्टर में ईएमएफ प्रोड्यूस हो जाता है। तो एल्यूमिनियम फॉर्मर में भी खुद का एक ईएमएफ प्रोड्यूस होगा और उसमें एडी करंट प्रोड्यूस हो जाएगा। अब क्या होगा, लेंज लॉ के मुताबिक ये जो करंट का प्रोड्यूसिंग है वो अपने कॉज को ही अपोज करेगा, वो अपने उस कारण को विरोध करेगा जिसके वजह से वो क्रिएट हुआ है। तो करंट किस वजह से प्रोड्यूस हुआ है? एल्यूमिनियम फॉर्मर में जो एडी करंट प्रोड्यूस हुआ है वो कंडक्टर के उस मूवमेंट के वजह से हुआ है, इसलिए एडी करंट उस मोशन को, उस घुमाव को रोकने की कोशिश करेगा, वो उसका विरोध करेगा और इस तरीके से उस फॉर्मर में होने वाला मूवमेंट रुक जाएगा। साथ ही साथ उससे अटैच्ड जो पॉइंटर है जिसका ऑसिलेशन स्केल पर हो रहा है वह भी रुक जाएगा। तो PMMC इंस्ट्रूमेंट में हम डैम्पिंग के लिए एडी करंट डैम्पिंग का यूज़ कर रहे हैं। This produces the damping force torque which opposes the further motion of the coil. ये जो डैम ये जो एडी करंट रहेगा वो डैम्पिंग फोर्स प्रोड्यूस करेगा और कॉइल में होने वाले मोशन को रोक देगा। Slowly the pointer deflection reduces and finally stops at a fixed position. धीरे धीरे करके जो पॉइंटर का डिफ्लेक्शन है वो कम होता जाएगा और एक निश्चित स्थान पर वो रुक जाएगा। ये हो गया हमारा डैम्पिंग सिस्टम, PMMC का डैम्पिंग सिस्टम। अब हम देखते हैं PMMC के कंस्ट्रक्शन में अगला पार्ट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, अगला है हमारा स्केल एंड पॉइंटर। ये तो किसी भी इलेक्ट्रोमैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट में मैकेनिकल जो पार्ट है वो हमारा कौन सा है, स्केल और पॉइंटर। जिसकी सहायता से हम कोई भी रीडिंग लेने में एबल होते हैं वो है स्केल और pointer. The pointer connected to the moving coil moves over a marked scale. ये जो पॉइंटर है वो मूविंग कॉइल से कनेक्टेड होता है। जैसे जैसे मूविंग कॉइल घूमता है उसके साथ ही साथ पॉइंटर भी घूमता है किसी स्केल के ऊपर। मूविंग कॉइल में जितना करंट फ्लो होता है उसके हिसाब से वो मूवमेंट करता है और सिमिलरली पॉइंटर का मूवमेंट भी उस करंट के वैल्यू पर डिपेंड करेगा। अगर कम करंट फ्लो होता है मूविंग कॉइल में तो मूविंग कॉइल का डिफ्लेक्शन कम होगा, उसके साथ ही साथ उससे जुड़ा हुआ पॉइंटर है उसका डिफ्लेक्शन भी स्केल पर कम वैल्यू पर होगा। अगर करंट का वैल्यू ज़्यादा है मूविंग कॉइल में फ्लो होने वाले करंट का तो क्या होगा, पॉइंटर भी उसके साथ ही साथ ज़्यादा मूव करेगा। The pointer moves along with the coil. The pointer moves along with the coil deflection to show readings marked on the scale. जो हमारा पॉइंटर है उसका मूवमेंट कॉइल के साथ ही साथ होता है, जिसकी वजह से हम किसी डिफ्लेक्शन को प्राप्त करके स्केल पर कोई भी रीडिंग प्राप्त करते हैं। A pointer is a simple construction with light weight design. जो पॉइंटर का कंस्ट्रक्शन है वो बहुत ही लाइट वेट होता है, उसका वजन बहुत ही हल्का होता है। And twisted section to reduce parallax error, और उसमें एक ट्विस्टेड सेक्शन भी होता है पीछे में, जिसके वजह से एरर को हम लोग रिड्यूस कर सकें। ये हो गए हमारे PMMC instrument का कंस्ट्रक्शन। टोटल फाइव पार्ट्स होते हैं इसमें, magnet system, moving coil, control spring, damping और पांचवा है स्केल एंड पॉइंटर। इन पांच पार्ट से मिलकर PMMC instrument का कंस्ट्रक्शन बना होता है। यहाँ पर मैं आपको एक डायग्राम दिखाती हूँ थ्री डी व्यू में, जिसमें आप उसके अरेंजमेंट को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। ये जो आप इस स्क्रीन पर देख पा रहे हैं थ्री डी व्यू, उसका दो you magnet को, you type के मैग्नेट को जिस तरीके से नॉर्थ और साउथ पोल बनाया गया है, उसके बीच में एक मूविंग कॉइल को प्लेस किया गया है। स्प्रिंग दिखाया जा रहा है, देखिए ध्यान से। स्केल में हम मिरर इसलिए लगाते हैं ताकि पॉइंटर का परफेक्ट वैल्यू, परफेक्ट मेजरमेंट ले सकें।
I hope आपको इससे समझ में आ गया होगा कि अरेंजमेंट किस तरीके का होता है PMMC instrument का। चलिए आगे इसका working मोड देखते हैं। अब हम देखते हैं working principle of PMMC instrument. PMMC instrument है वो किस तरीके से काम करता है। When a current carrying conductor is placed in a magnetic field, it experiences a force perpendicular to the field and current. जब हम किसी करंट कैरिंग कंडक्टर, मतलब जो हमारा कॉइल है मूविंग कॉइल, उसमें से किसी करंट को पास कराते हैं जो कि मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रखा हुआ है, it experiences a force perpendicular to the field and current. Current के फ्लो होने की दिशा और मैग्नेटिक फील्ड के फ्लो होने की दिशा दोनों से 90 डिग्री पर एक फोर्स अनुभव करता है, उस पर एक बल लगता है। फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल के according this force tends to move the conductor, और इस पर प्रोड्यूस होने वाले बल की वजह से ही कॉइल जो है रोटेट करना स्टार्ट करता है। उसमें जो कॉइल में लगे हुए कंडक्टर हैं वो रोटेट होने स्टार्ट हो जाते हैं। According to Fleming's left hand rule, if your left hand thumb, forefinger and middle finger are at 90 degree to each other. Fleming के लेफ्ट हैंड रूल, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के रूल के हिसाब से क्या होगा, मैं जैसे बोल रही हूँ उसके हिसाब से करते चलेंगे। लेफ्ट, लेफ्ट हैंड का अंगूठा, उसके बाद उसके अंगूठे के बाद वाली उंगली और बीच वाली उंगली, तीनों उंगली को खोलिए, उसके बाद लास्ट की दो उंगलियों को बंद रखिए। तो जब तीनों को देखेंगे हम तो वो एक दूसरे से तीनों 90 डिग्री पर दिखेंगे, एक दूसरे के परपेंडिकुलर दिखेंगे। Then the magnetic field would be along with the forefinger, current across the middle while the force along with the thumb. इसमें जो हमारा मिडिल फिंगर रहेगा, जो बीच की उंगली रहेगी, वो करंट को शो करेगी, उस कॉइल में फ्लो होने वाले करंट को शो करेगी, और जो फोर फिंगर है मतलब अंगूठे के बाजू वाली उंगली, वो मैग्नेटिक फील्ड को शो करेगी। तो अंगूठा किस चीज़ को शो करेगा, वो उस कंडक्टर में लग-, लगने वाले बल की दिशा को शो करेगा। आसान शब्दों में देखें तो हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा फोर फिंगर है, अंगूठे के बाजू वाली उंगली है, वो अगर मैग्नेटिक फील्ड को दर्शाती है और जो बीच वाली उंगली है मिडिल फिंगर, वो करंट की दिशा को दर्शाता है, तो अंगूठा जो है वो कॉइल पर, वो उस कंडक्टर पर लगने वाले बल की दिशा को दर्शाएगा।
When current flows in the coil on the aluminium former, a magnetic field is produced in the coil in proportion to the current flow. जब एल्यूमिनियम फॉर्मर पर लिपटे हुए कॉइल में करंट फ्लो होता है तो क्या होगा? A magnetic field is produced in the coil in proportion to the current flow. उसमें जो करंट फ्लो हो रहा है उतने ही मात्रा के अकॉर्डिंग उसके प्रोपोर्शनल, उसके अनुक्रमानुपाती उसका खुद का एक मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस होगा। This electromagnetic force along with a static magnetic field from the permanent magnet produces the deflection force in the coil. अब क्या होगा, जो परमानेंट मैग्नेट में एक फील्ड जो है मैग्नेटिक फील्ड पहले से प्रोड्यूस हो रहा है, अब करंट के वजह से, करंट फ्लो होने के वजह से उस कॉइल में भी एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस हो जाएगा। अब दोनों जब एक स्टैटिक और एक मूविंग दोनों मैग्नेटिक फील्ड आपस में टकराएँगे तो क्या होगा, एक डिफ्लेक्शन फोर्स कॉइल पर एक्ट करेगा। डिफ्लेक्शन फोर्स कहने का मतलब क्या है, एक ऐसा फोर्स जो कि उस कॉइल को रोटेट कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अब जब दोनों फील्ड का टकराव होगा तो कॉइल जो है अपनी जगह पर मूव करने लगेगा, रोटेट होने लगेगा। The spring then produces the controlling force to oppose the further deflection. जैसे ही मूविंग कॉइल घूमना चालू करेगा, उससे जुड़े हुए पॉइंटर में भी डिफ्लेक्शन टॉर्क मिलेगा और पॉइंटर स्केल पर घूमना स्टार्ट करेगा। पॉइंटर जो है स्केल पर अपने वैल्यूज़ को चेंज करेगा, पॉइंटर मूव होने लगेगा, जीरो से हटकर किसी वैल्यू पर जाने लगेगा। उस कंडीशन में स्प्रिंग है वो कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड करेगा और उस डिफ्लेक्शन को रोककर पॉइंटर को किसी एक वैल्यू में रुकने के लिए हेल्प करेगा। Thus helps in balancing the pointer. ये जो कंट्रोलिंग टॉर्क है वो पॉइंटर को किसी एक स्थान पर रोकने के लिए हेल्प करेगा। Then damping force is produced in the system by the movement of aluminium core in the magnetic field. अब डिफ्लेक्टिंग टॉर्क और कंट्रोलिंग टॉर्क दोनों प्रोड्यूस हो चुके हैं। उसके बाद हमें एक आखिरी टॉर्क की ज़रूरत होगी जो कि है डैम्पिंग टॉर्क। वो पॉइंटर पर होने वाले कंपन को रोकेगा। तो ये डैम्पिंग टॉर्क कैसे प्रोड्यूस होगा? जब हमारा सिस्टम मूव कर रहा है, मूविंग सिस्टम मूव करेगा, उसके साथ ही साथ एल्यूमिनियम कोर भी मैग्नेटिक फील्ड में मूव करेगा और उस एल्यूमिनियम कोर में जो एडी करंट प्रोड्यूस होगा वो उस मोशन को, उस मूवमेंट को अपोज करेगा और पूरे कॉइल को एक स्थिर पोजीशन पर लाने की कोशिश करेगा। जैसे ही कॉइल एक स्थिर पोजीशन पर आएगा, पॉइंटर भी उसके साथ ही साथ स्थिर स्थिर पोजीशन पर आ जाएगा। It keeps the pointer fixed to a position after it reaches equilibrium with the controlling and deflecting torque. Controlling और डिफ्लेक्टिंग टॉर्क जब बराबर हो जाते हैं तो पॉइंटर एक स्थान पर रुक जाता है और उसी स्थान पर कंपन करने लगता है। तो इस कंपन को रोकने के लिए हम एक डैम्पिंग फोर्स प्रोवाइड करते हैं। ये जो डैम्पिंग टॉर्क है वो पॉइंटर में होने वाले कंपन को रोककर एक वैल्यू पर, एक फिक्स वैल्यू पर पहुंचाता है। It keeps the pointer fixed to a position after it reaches equilibrium with the controlling and deflecting torque, providing better precision in measurement. हमें कोई भी वैल्यू को बेटर रीडिंग लेने के लिए, हम मेजरमेंट में परफेक्शन ला सकें, इसके लिए हम डैम्पिंग टॉर्क को यूज़ करते हैं ताकि पॉइंटर किसी एक निश्चित स्थान पर रुके और हम आसानी से रीडिंग ले सकें। तो इस तरीके से हमारा PMMC इंस्ट्रूमेंट काम करता है। जिन्हें working प्रिंसिपल समझ नहीं आया होगा वो एक बार फिर से देखिए, इस डायग्राम की सहायता से समझते हैं कि कैसे काम करता है। सबसे पहले तो हम मान लीजिए हम कोई करंट को मेज़र करना चाह रहे हैं या फिर वोल्टेज को, तो उसका कनेक्शन हम इस कॉइल से करेंगे। यहाँ पर इस तरीके से इस कॉइल में करंट फ्लो होगा। अब जो उसका करंट की मात्रा है उसके हिसाब से इस कॉइल में डिफ्लेक्शन होगा। ये कॉइल जो है अपने स्थान से इस तरीके से रोटेट होना चालू करेगी, क्योंकि यहाँ पे एक करंट कैरिंग कंडक्टर दो मैग्नेटिक फील्ड के बीच में, नॉर्थ और साउथ के बीच में करंट कैरिंग कंडक्टर पास हो रहा है, तो इसमें एक फोर्स अनुभव होगा इन दोनों के 90 डिग्री पर। तो ये जो कॉइल है वो इस दिशा में इस तरीके से घूमना स्टार्ट करेगी। जो उसके घूमने का फोर्स है, जो उसका डिफ्लेक्टिंग फोर्स है, वो उस कॉइल में होने वाले करंट के मात्रा पर डिपेंड करेगा। उसमें अगर हाई करंट फ्लो होगा तो डिफ्लेक्शन का जो फोर्स है वो भी ज़्यादा होगा, फ्लो होने वाला जो करंट है वो कम होगा तो डिफ्लेक्शन भी कम होगा। अब क्योंकि कॉइल में डिफ्लेक्शन हो रहा है, इस कॉइल वाले कंडक्टर में डिफ्लेक्शन हो रहा है, तो इसके साथ जुड़े हुए पॉइंटर में भी डिफ्लेक्शन होगा। यहाँ पर देखिए ये हमारा पॉइंटर है, इसमें भी डिफ्लेक्शन होगा। अब ये तो हो गया, मिल गया इसको डिफ्लेक्टिंग टॉर्क। अब इस जगह पर लगा हुआ है स्प्रिंग। ये स्प्रिंग यहाँ पर कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड करेगा, स्प्रिंग का रोटेशन रोकेगा और पॉइंटर को एक फिक्स्ड स्थान पर रोकेगा। अगर हम कंट्रोल टॉर्क प्रोवाइड नहीं करते हैं तो क्या होता है, पॉइंटर जो है अगर जीरो से मूव करना स्टार्ट हुआ है तो वो पूरा स्केल के अंतिम छोर तक पहुँच जाएगा। तो इसलिए उसे किसी वैल्यू पर रोकने के लिए कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड करना पड़ता है और ये कंट्रोलिंग टॉर्क जो है डिफ्लेक्टिंग टॉर्क के बराबर होता है। तो ऐसा पोजीशन आता है जब डिफ्लेक्टिंग टॉर्क और कंट्रोलिंग टॉर्क दोनों बराबर हो जाते हैं और एक दूसरे का पूरा विरोध करते हैं तो वहाँ पर पॉइंटर रुक जाता है। मान लीजिए कि टू एम्पियर का अगर हमारा यहाँ पर टू एम्पियर के हिसाब से डिफ्लेक्टिंग टॉर्क प्रोड्यूस हुआ है तो उस पर टू एम्पियर के अकॉर्डिंग ही कंट्रोलिंग टॉर्क भी लगेगा और दोनों टू एम्पियर पर जो पॉइंट दोनों जब टॉर्क बराबर हो जाएगा तो पॉइंटर टू एम्पियर पर रुक जाएगा। लेकिन हमारा पॉइंटर तुरंत ही किसी स्थान पर नहीं रुकता है, उसमें कंपन होते रहता है। तो इस कंपन को रोकने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसमें डैम्पिंग टॉर्क प्रोवाइड कराते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्योंकि एक मूविंग कॉइल घूम रहा है, उसके साथ साथ वो कोर है जिस पर एक फ्रेम है जिस पर हम कॉइल को लपेटे हुए हैं, वो भी उसके साथ घूमेगा। अब इस कोर का उपयोग हम लोग एडी करंट डैम्पिंग के रूप में डैम्पिंग टॉर्क प्रोवाइड करने के लिए कर रहे हैं। जो कंडक्टर मटेरियल है, जो कंडक्टिंग मटेरियल है, एक फ्रेम है, सिर्फ फ्रेम देखिए, ये फ्रेम का मूवमेंट हो रहा है यहाँ पर दो मैग्नेट्स के बीच में, तो क्या होगा, इस फ्रेम में खुद का एक एडी करंट प्रोड्यूस हो जाएगा और लेंज लॉ के अकॉर्डिंग ये जो एडी करंट है वो उसके उत्पन्न होने के कारण को ही विरोध करेगा। उसका उत्पन्न होने का कारण था हमारा यहाँ पर मोशन, उसकी गति, कंडक्टर की गति। तो जो उसमें एडी करंट प्रोड्यूस हुआ है उस कंडक्टर में होने वाली गति का विरोध करेगा और स्थिर पोजीशन पर आ जाएगा। तो जैसे हमारा कॉइल स्थिर पोजीशन पर आएगा, उससे जुड़ा हुआ पॉइंटर भी एकदम स्थिर पोजीशन पर आ जाएगा, उसमें कोई भी कंपन नहीं होगा। इस तरीके से हम एक मेज़रमेंट को शुरू से लेके आखिरी तक परफॉर्म कर सकते हैं। उसका पूरा शुरू से लेकर आखिरी स्टेप हमने देखा कि वो किस तरीके से काम करता है। तो ये हो गया PMMC instrument का working प्रिंसिपल। तो आज के हमने क्लास में क्या-क्या देखा, उसके कंस्ट्रक्शन पार्ट देखे और उसका working प्रिंसिपल कि किस तरीके से PMMC instrument काम करता है। इसके बाद आगे के क्लास में हम कुछ टॉर्क का डेरिवेशन देखेंगे, PMMC instrument के क्या-क्या लाभ और क्या-क्या हानियाँ हैं, क्या उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ इसमें कुछ एरर्स भी होते हैं, PMMC instrument में किस तरीके के एरर आते हैं, किस तरीके की त्रुटियाँ आती है, इसके बारे में भी अगले क्लास में हम डिस्कस करेंगे। PMMC instrument के कंस्ट्रक्शन और उसके working का नोट्स तैयार कर लीजिए और इसे रीड कर लीजिए कि ये कैसे काम करता है। तो आज का क्लास हम यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you.